जय हिंद, जय भारत साथियों। साथियों, मैंने आपसे कमिटमेंट किया था कि लगातार live आता रहूँगा बीच बीच में, लेकिन अभी फेसबुक पर जो पेज मेरा चल रहा था वो तो आपको पता है बंद कर दिया गया, उस पर वन पॉइंट एट मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर थे। और जो अभी दूसरा पेज है हमारा पॉलिटिकल ट्रेनिंग का, उस पर जब हम live आते हैं तो उसमें भी बीच में live रोका जा रहा है और हो सकता है कि वो पेज भी बंद कर दिया जाए। तो मुझे लगा, हमारी टीम ने तय किया कि क्यों ना हम लोग, क्योंकि यूट्यूब का चैनल भी बंद कर दिया गया था, कि नया चैनल तैयार कर लें जिस चैनल पर कम से कम संवाद हो पाए, बातचीत हो पाए। तो ये नया चैनल यूट्यूब पर तैयार किया गया है, इस पर हम लोग संवाद किया करेंगे। लगातार मैं live आकर के अपनी बात यहाँ रखता रहूँगा। प्रयास यही रहेगा कि लोगों की मदद की जाए, लोगों को गाइड किया जाए। जैसे कि आज का टॉपिक है कि हम लोग बात करने वाले हैं कर्जे से, जो कर्जा मुक्ति अभियान चल रहा है इसका अगला स्टेप क्या होने वाला है और कैसे जनता को कर्जे से मुक्ति मिल सकती है, कैसे जनता इससे बाहर निकलेगी, इस समस्या से बाहर कैसे निकलेगी, समाधान क्या होने वाला है। सबसे पहली बात तो यह है, जैसा मैंने पहले भी कहा था, किसी एक व्यक्ति का या किसी एक इंसान का कर्जा माफ नहीं करवाना, हमें हमें सबका कर्जा माफ करवाना है। अगर आप अपनी लड़ाई अकेले अकेले लड़ेंगे तो मेरा विश्वास करिए हम इस लड़ाई में सफल नहीं हो पाएंगे, ये लड़ाई फेल हो जाएगी। अगर हमें वाकई सफल होना है, वाकई हमें इस मिशन को अंजाम तक पहुंचाना है, तरक्की करनी है, वहां तक पहुंचाना है कि एक एक व्यक्ति कर्जा मुक्त हो जाए, तो सबसे पहला स्टेप तो वही होगा कि हमें संगठित होना पड़ेगा। और सरकार ने तो अब क्योंकि सारे रास्ते बंद कर दिए हैं, पहले हम लोग आपकी जानकारी सरकार तक पहुंचाया करते थे, सरकार को पता रहता था। अब पिछली बार जब हमारा डेलीगेशन गया तो सरकार ने मना कर दिया कि अब हम वो तो एक्सेप्ट नहीं करेंगे और जिनको समस्या वो लोग खुद आए। तो बहुत सारे लोगों को भेजा गया है, पीएमओ भी भेजा गया है, आ, लोग अपने लेटर भेज रहे हैं तो उन लेटर को भी हम लोग भेजने की कोशिश कर रहे हैं, पीएमओ में, वित्त मंत्रालय में, आरबीआई में, और अभी जो सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल लगाई जा रही है। मेरा पूरा विश्वास है कि सुप्रीम कोर्ट की पीआईएल ज़रूर बहुत बड़ा मील का सब, पत्थर साबित होगी और उसके लिए हम लोग सब अपनी तरफ से प्रयास कर रहे हैं। अभी बहुत सारे लोगों ने कहा कि सर हम लेटर भेज नहीं पाए, हमारे लेटर आपको मिले कि नहीं मिले, हमें कैसे जानकारी होगी। जिन लोगों के लेटर हमारे पास आ गए हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि उनको कंपाइल करके एक लिस्ट बना ली जाए, लेकिन अभी संख्या उतनी ज़्यादा नहीं है। जैसा आपको बताया गया था तेरह लाख से ज़्यादा परिवार हमारे साथ जुड़े हैं, लेकिन अभी हमारे पास लेटर की संख्या उतनी नहीं है। जब तक हमारे पास उस संख्या में लेटर नहीं होंगे जिस संख्या को हम बोल रहे हैं, तो तब तक शायद लोगों का विश्वास नहीं हो पाएगा और जो सरकार पर दबाव पड़ना चाहिए वो ज़रूरी दबाव भी नहीं पड़ पाएगा। तो मेरी कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग लेटर भेजें, अपनी जानकारी भेजें, ताकि वो जानकारी सुप्रीम कोर्ट में हम लगा सकें। इकतीस दिसंबर लास्ट डेट रखी गई थी, लेकिन बहुत सारे लोग अभी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि सर हम लेटर भेज नहीं पाए अलग अलग कारण से, तो हमें थोड़ा और समय दिया जाए। तो अभी जब तक पीआईएल नहीं लग रही है, कोई फाइनल डेट नहीं आ रही है, तब तक आप अपने लेटर भेजते रहिए। हम कोशिश करेंगे जो भी लेटर हमारे पास आए उन सबको पीआईएल में लगा दिया जाए।
बट लड़ाई बड़ी है और यकीनन सरकार के ऊपर दबाव है, लेकिन सरकार तभी हमारी बात सुनेगी या सरकार तभी हमारे समर्थन करेगी या सपोर्ट करेगी, हमारी बात मानेगी जब हम संगठित होंगे, जब हमारा संख्या बल सरकार को दिखेगा। सरकार के लिए वैसे तो तेरह लाख लोग भी कुछ नहीं होते हैं और व्यक्ति के लिए जो परेशान होता है उसको लगता है कि मेरी अब लड़ाई सबसे अलग है या मेरी लड़ाई सबसे महत्वपूर्ण है या सबसे ज़रूरी है मेरी मांग। तो दो तरफा बात चल रही है, एक तरफ सरकार के ऊपर दबाव भी बनाना है, दूसरी तरफ जनता को भी संगठित करना है। दोनों काम हम लोग कर रहे हैं अपनी तरफ से। मेरा प्रयास यही रहेगा कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके लोगों को गलत कदम उठाने से बचाया जाए। बचाया भी है मैंने और मेरी टीम ने मिलकर के। आप देखेंगे पिछले लगभग डेढ़ साल लगभग होने को है, इस डेढ़ साल में हम लोग मिनिमम दो लाख से ज़्यादा लोगों को आत्महत्या करने से बचा चुके हैं। क्योंकि जहां भी मैं जाता हूं तो वहां लोग बताते हैं, अगर मान लीजिए सौ लोग आ रहे हैं तो सौ में से पंद्रह बीस लोग ऐसे होते हैं जो बताते हैं कि सर आपकी वजह से जिंदा हूँ या आपकी टीम ने बचा लिया, वरना मैं आत्महत्या कर लेता, मैं गलत कदम उठा लेता। तो पूरी टीम मेहनत कर रही है, प्रयास कर रहे हैं हम लोग भी आपकी समस्याओं को सुनने का भी प्रयास कर रहे हैं और समाधान करने की कोशिश भी कर रहे हैं। सरकार नहीं चाहती है कि ना तो सरकार खुद मदद कर रही है और ना ही सरकार ये चाहती है कि हम मदद करें, हम समस्या का समाधान करें। तो ये दिक्कत तो है। आ, बाकी देखते हैं सरकार के एंड पर क्या हो सकता है, हमारे एंड पर क्या हो सकता है। हम अपनी तरफ से प्रयास ज़रूर करेंगे। और आप लोगों से मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा, आ, शायद मुझे लग रहा है live नहीं चल पा रहा है, कुछ समस्या आ रही है शायद live में। live नहीं दिख रहा है।